इस वीडियो में मैं आपको पेपर कटिंग से पैटर्स बनाना सिखाऊंगी इसके लिए मैंने यहां क्राफ पेपर लिया है यह स्वाइड सिपका है अब इसको यहां हाप से ऐसे फोल्ड करना है इसके बाद फिर से इसको हाप से फोल्ड करना है इसके बाद इसको फिर से एक बार ऐसे हाप से फोल्ड करना है जिससे कि यह ट्रैंगल से हो जाएगा यह ट्रैंगल से बन गया है अब इसके इस पोर्शन में जिधर बंद है पुला हुआ नहीं ओपन नहीं है उस साइट पे पेंसिल से पहले डिजाइन ड्रॉ करना है और उसके बाद कटिंग करना है अब यह मैं यहां पे इस पे डिजाइन स्ट्रॉ करूंगी यह यहां पे मैंने फोर्ड ऐसे ट्रैंगल सेप का बनाया है और फिर यहां पे हाफ सर्कल और इस साइड भी दो हाफ सर्कल और यहां से हाफ एक बड़ा सा सर्कल बनाना है और यहां से इस सेप को भी थोड़ा सा कर्ब करना है और इस सारे पेटल्स को कट करना है जो पेंसिल से लाइन्स ड्रॉ है उसको अब यह सीजर से सारे लाइन्स को मैं कट करूंगी एक कट यहां लगाया और फिर दूसरा इसकी उपर से यह ऐसे निकल जाएगा सीजर का इस्तेमाल कभी भी अखेले ना करें अपने किसी बड़े की मदद से या पेरेंस के सामने ही करें अब यह सारे पैटर्स कट हो चुका है अब इसको ऐसे खोलेंगे यह हमारा प्यारा सा डिजाइन्स बन चुका है थाइंक्यू फोर वाचिंग्यू